अभी मैं गाउं आ गया हूँ और गाउं से निकलता हूँ मैं सुल्दानपुर के लिए ये है गोबिंद साहब का मेला जहां पे मेला लगता है एक महीने करीब चलता भी एक डिड़ महीने हुआ खत्ब हुए कितना पानी भरा हुआ है आप देख सकते हैं पानी का निकास नही हो जाती है कि सरकार का कोई प्रावजन नहीं होता है कि साइड में दोनों साइड नाली बन जाए जिसके पानी का निकास सही तरीके से बरसात में हो पाए तो कल साम को खोब बारिस हुई है जगह जगह पानी भर गया है जमा हो गया है और इस समय बहुत डर रहता है कि बाइ या जबरदस्त हाइवे वह क्या मज़ा आ रहा सीधे बाइक की स्पीड 110-120 वाट लबली रोड यह दुखताई होता है कभी जब आप बहुत अच्छी स्पीड में चल ले होते हैं और एका एक ऐसी खराब सड़के आ जाए पहले चीज़ तो यह है कि दुरघटना होने के चां यह आपको बहुत ही केरफुल तरीके से गाड़ी चलानी है क्योंकि हाइवेज अभी बन रहे हैं काम चल रहे हैं जगह जगह सड़के जो है उकड़ी होई है और इसलिए आप बहुत ही समल करके गाड़ी चलाएं हेलमेट जरूर पहन के रखें यह आपके सामने एक अम बेटकर नगर डिश्टिक का तो इस बस खारी बाजार में आप देखें अभी तो सुबह का समय है तो भीड़ भाड़ नहीं है साम के समय यहां से बाइक निकालना भी मुश्किल होता है और आप देख सकते हैं आने वाले समय में यहां बाइपास बन रहा है बाइपास अब कर तो सब्सक्राइब बने कि रहाएं प्रेपर बहूंता पार तो सकते हैं कि मन्डी से सीधे फूर नहीं हो आता है और आपको यहां कम रिठेंपकी पर ऑना कर देखें तो पूल के उपर इगर आप जाते हैं तो अगर आप मैं जिस की दिसा में जा रहा है उधर जाएंगे तो आप सुल्टान पूर कोज़ेंगे गर पीछे stuffsबत में जाए तो आप सीधे टांडा पहुंच जाएंगे पाप से आंबेटकर नगर-या-कपर बन करके तयार है और वहां से आप सीधे गोरखपुर सीधे कनेक्ट हो जाएगा तो यह हाइवे बनने के बाद आप सीधे सुल्तानपुर से अकबरपुर बाइपास होते हुए बिना किसी ट्रैफिक के आप सीधे गोरखपुर पहुंचेंगे और इस रोड पर काफी काम चल रहा है ट्रकों काना जाना आप देख सकते हैं मैं एक चीज़ और आपको बता दूँ कि इस जो बाइपास बना हुआ है इस जगह पे जो जमीन की कीमत थी बिल्कुल ना के बराबर कह सकते हैं कि बहुत ही सस्ती थी कोई इस बीहड में जमीन लेने को तयार नहीं था लेकिन इस हाइवे बनने के बाद जो लोगों को कमप जमीन की कीमत थी आज उसी जमीन की कीमत जो है चार लाख पांच लाख रूपए बिस्वा हो गई है तो जमीन की कीमत कम से कम 10 गुना बढ़ गई इस हाइवे बनने के बाद और अब लोग यहां पर देर देर जमीन लेने लगे हैं प्लोटिंग होने लगी है क्योंकि आने वाले समय में जो सहर का जो विस्तार है यहां तक होगा और इसके आगे तक होगा तो यहां पर जमीन लेना कैसकते हैं कि इंवेस्टमेंट की दिष्ट से ज़्यार बेठर होगा और आप ट्रैफिक की समस्या से भी दूर होंगे और सहर बहुत ज़्यादा दूर नहीं है 4-5 किलो मीटर दूर है तो कोई साहर के लिए या मार्केट के लिए कोई बहुत जादा दूरी नहीं आजा आपको बिराद देख रहा है लेकिन कल को यहीं पर बहुत बड़ा जो है कसबा है डेवलप हो जाएगा मकाम बन जाएंगे यह टपों को देख सकते हैं और अभी हाइवे ने हाइवे अथार्टी ने रोड को बंद कर दिया आप देखिए यह गाड़ियों को निकलना बड़ा मुस्किल हो रहा है इनोंने क्या किया होगा अरे हट जारे बाबा मुझे तो जाने दे ओ हो हो थैंक्यू भाई थैंक्यू यह देख रहे हैं इस हाइवे से टकों का जो जायन होता है तो अभी कुछ है हाइवे का काम चल दा है इसलिए रोड को भी प्रोज किया हुआ है यह देखे यह जो ब्रीज बना हुआ है ब्रीज में कुछ प्रब्लम आ गई है फिर जवी नया बना था पुल नया बना था तो इस प्रीज पर काम चल रहा है और ट्रैफिक को एक साइट से बिल्कुर रोग दिया गए है आप देखें यह लेफ्ट साइड में रोड को क्लोज करके यहोंने यह काम चल रहा है सलिय वगर दिख रही है इसको इसको तोड़ा हुगा है साथ कुछ प्रोब्लम आ गई थी तो अफिना सीधे जाओंगा यह जैसी बी ने साथ रास्ता बंद किया था फिर थोड़ा सा खोला हुगा है जिससे ट्रैफिक बाद इतना हो और कम स्क प्रिकल वाला है और ना बहुत जादा गाडियों का ट्रैफिक है इसके लोग बहुत ही स्पीड में चलते हैं इस हाइवे पर आने के बाद यह सुल्तानपुर अकबरपुर का हाइवे है इसमें आने के बाद सेदे अपने आप जो एक्सिलेटर लोगों का भाग जाता है ल इसमें आपकी कंट्रोल हो जाए यह है ट्रेन आ गई है और अभी आठ बच कर 41 नट हो रहे हैं तो मुझे लगता है हाँ यह फिरोजपूर धनबाद एक्स्प्रेस है इसका आने का टाइम है यह यहां से क्यों अ सब्सक्राइब एक्सपार में आने का इक्सपार है आने कि आने को ऊच्पार मैंम झाल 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 झाल